हेलो फ्रेंड्स, मैं अनीता स्वागत करती हूँ आपका Anita's Galaxy में। आज की वीडियो में devilsbackbone पर बात करूँगी। इसकी मेरे पास कुछ एक वैरायटीज़ हैं, उन सब के बारे में आज आपको बताऊँगी। devilsbackbone में ये थोड़ी बड़ी पत्तियों वाली वैरायटी है। इसमें वेरीगेशन होता है पत्तियों में, वाइट और ग्रीन का कॉम्बिनेशन होता है। पत्तियां थोड़ी बड़ी होती हैं और ये कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। इसकी कटिंग किसी भी मौसम में लगाई जा सकती है और हर मौसम में ये सर्वाइव कर जाता है। ये शेड में चलने वाला प्लांट है और इसको धूप नहीं चाहिए। मिट्टी भी जब इसकी एकदम सूख जाए तभी इसमें पानी देना है। वेल ड्रेन्ड मिट्टी चाहिए जिसमें पानी रुके नहीं। इसकी वेरीगेटेड पत्तियां बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। साइज़ भी इनका थोड़ा बड़ा होता है। इसको devilsbackbone भी इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी स्टेम जो है वो जिग जैग सी होती हैं, टेढ़ी मेढ़ी बनी होती हैं। इसी की ये अगली वैरायटी है, इसमें वेरीगेशन नहीं होता, इसकी पत्तियां ग्रीन होती हैं लेकिन स्टेम इसके इसी तरह के होते हैं, जिग जैग टाइप से ही। और ये ये भी कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। इनकी छोटी-छोटी कटिंग ले करके नीचे की पत्तियां हटा करके और मिट्टी में लगा देंगे तो ये आराम से ग्रो हो जाती हैं। ये devilsbackbone की अगली वैरायटी है, इसका भी स्टेम जिग जैग सा है। इसकी पत्तियां एकदम छोटी हैं। इसकी पत्तियों में भी वेरीगेशन है, लेकिन इसकी पत्तियों में जो वेरीगेशन है वो डार्क और लाइट ग्रीन कलर का वेरीगेशन है। इसकी भी अपनी अलग ही खूबसूरती है, छोटी पत्तियों में, वेरीगेटेड पत्तियों में, और इतना सुंदर इसका लुक लगता है। इसमें नीचे से पूरा स्टेम खाली रहता है, इसमें ऊपर ऊपर ही पत्तियां रहती हैं और नई नई ब्रांचेज इसमें अपने आप नीचे से भी निकलती रहती हैं और ऊपर भी नई नई ब्रांचेज अपने आप ही बनती रहती हैं। इसमें यदि दो तीन कटिंग एक साथ लगा देंगे तो वो भी बहुत खूबसूरत लगता है। ये devilsbackbone की अगली वैरायटी है, इसमें भी पत्तियां तो एकदम छोटी होती हैं लेकिन इसमें वेरीगेशन नहीं होता, ये एकदम ग्रीन कलर का होता है और ये बिल्कुल कॉमन वैरायटी है, ये अधिकतर जगह-जगह देखने को मिल जाती है। इसमें भी नीचे से नई नई स्टेम बनती रहती हैं। नीचे की पत्तियां जैसे ये झड़ गई हैं, पूरा खाली हो गया है इसका स्टेम, ऊपर ऊपर पत्तियां हैं लेकिन जो नीचे से स्टेम बना है उसमें नीचे भी पत्तियां हैं। इस तरह से ये सभी वैरायटीज़ बहुत ही खूबसूरत लगती हैं और इनको सबको कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। छोटी-छोटी कटिंग ले करके इनको मिट्टी में लगा देंगे या सैंड में लगा देंगे तो ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाएंगी। बाहर खुले में भी अच्छे से चलते हैं और शेड में भी बहुत अच्छे से चलते हैं। दिन की जो बहुत तेज़ धूप होती है उससे इसको बचाना चाहिए। मिट्टी इसको वेल ड्रेन्ड ही चाहिए और जिसमें पानी रुके नहीं। छोटे से छोटे पॉट में आसानी से चल जाता है। मैंने इसकी जो कटिंग लगाई थी उसको मैं रिपॉट करूँगी तो वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये वो कटिंग है जो मैंने लगाई थी इसकी और ये देखिए अब कितनी अच्छी चल रही है। इसको मैं अब इसमें से निकाल करके आपको दिखाती हूँ, उसके बाद इसको रिपॉट करूँगी। इसकी में बहुत अच्छी से रूट्स आ गई हैं। इसको पहले इसमें से निकाल लेते हैं और उसके बाद मैं इसकी रूट्स भी आपको दिखाऊंगी। बहुत अच्छी रूट्स बनी हुई हैं। इसको बिल्कुल इसका रूट बॉल नहीं तोड़ना है, बिल्कुल हल्के से ऐसे करके निकालना है। और देखिए कितनी अच्छी इसमें गुच्छे में रूट्स इसकी बनी हुई हैं।
ऊपर से इसका रूट बॉल बिल्कुल नहीं तोड़ना है और इसको ऐसे ही शिफ्ट कर देना है। नीचे ये पॉट जो रखा हुआ है इसमें हम इसको शिफ्ट करेंगे। अभी इसकी रूट देखिए कितनी अच्छी बन गई है। इसके लिए जो हमने मिट्टी ली है वो वेल ड्रेन्ड मिट्टी ली है जिसमें पानी रुके नहीं, उसमें सैंड ज़्यादा है। इसमें मिट्टी कम ली है हमने, सैंड ज़्यादा लिया है और थोड़ा सा इसमें नीम खली डाली है और थोड़ा सा कंपोस्ट भी डाला है। रूट बॉल को इस तरह से ही सीधा रख करके उसको मिट्टी से चारों तरफ से इसको कवर कर देंगे।
तरह से हल्का सा ऊपर से प्रेस करेंगे इसको और आराम से, ताकि टिक जाए ये और फिर आराम से चलता रहेगा प्लांट। इस तरह से इसको शिफ्ट करने के बाद इसको शेड में ही रखेंगे। पानी इसमें अभी जैसे हमने शिफ्ट किया है तो पानी तब तो इसमें डाल देंगे, उसके बाद इसको अगला पानी तब देंगे जब अच्छे से इसकी पूरी तरह से मिट्टी सूख जाएगी। पानी इसको ज़्यादा नहीं देना है, बहुत कम पानी की इसको ज़रूरत होती है। ज़्यादा पानी से इसकी रूट्स में रॉटिंग हो जाती है, वो गलने लगती हैं, इसलिए मिट्टी को चेक करके ही पानी देना है। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो से यदि आपको जानकारी मिलती है और आपकी हेल्प होती है तो वीडियो को लाइक शेयर करिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी ही किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में।